गैलीलियो के बनाए चित्र देखकर लोगों को यकीन ही न आता था कि ये चित्र गैलीलियो के बनाए हुए हैं। लोग उनको प्यार करने लगे। उनके साथी तो उन पर जान देते थे। पिता चाहते थे कि गैलीलियो डॉक्टर बने। पिता चाहते थे कि गैलीलियो डॉक्टर बने। वह पीसा विश्वविद्यालय में दाखिल हो गए। वहाँ डॉक्टरी पढ़ने लगे, लेकिन उनका मन डॉक्टरी में नहीं लगता था। उनकी <clears throat> गणित में रुचि थी। वह वैज्ञानिक बनना चाहते थे। पढ़ाई की किताबों में विज्ञान की किताबें छिपा लेते, उन्हें छिप कर पढ़ते। एक दिन गैलीलियो गिरजाघर गए। वहाँ रोशनी के लिए एक बड़ी लालटेन थी। लालटेन छत में रस्सी से लटक रही थी। तभी ज़ोर से हवा चलने लगी। हवा के ज़ोर से रस्सी से लटकी लालटेन झूलने लगी। हवा का झोंका धीमा पड़ गया। इससे लालटेन के झूलने की लंबाई घटने लगी। गैलीलियो लालटेन का झूलना बड़े गौर से देख रहे थे। गैलीलियो लालटेन का झूलना बड़े गौर से देख रहे थे। उन्होंने महसूस किया कि लालटेन को अपनी जगह पर दोबारा पहुँचने में अब भी उतना ही समय लगता है। झूलने की लंबाई कम होने से समय पर कोई असर नहीं पड़ा। उन दिनों घड़ियाँ तो थी नहीं, फिर भला गैलीलियो ने समय कैसे नापा? उन्होंने अपनी नाड़ी की गति, उन्होंने अपनी नाड़ी की गति से समय को नापा। इस तरह वह एक बड़ी खोज कर सके। खोज लटकन का सिद्धांत कहलाती है। उनका जो खोज था वो थ्योरी क्या था? लटकन का सिद्धांत। इसी सिद्धांत के आधार पर घड़ी का पेंडुलम बनाया। इसी सिद्धांत से गुरुत्वाकर्षण, पृथ्वी के खिंचाव की शक्ति का पता लगाया गया है। पिता की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। डॉक्टरी की पढ़ाई के लिए वह पैसे नहीं जुटा पाते थे। गैलीलियो भी इस पढ़ाई से ऊब गए थे। उन्होंने विश्वविद्यालय छोड़ दिया। वह घर पर पढ़ने लगे। सारा समय विज्ञान की सेवा में देने लगे। बाद में पीसा विश्वविद्यालय में गणित पढ़ाने लगे। उन दिनों धार्मिक नेताओं का बड़ा मान था। वे जो कुछ कह देते थे, वही लोग मान जाते थे। कोई सवाल जवाब नहीं करता था। अरस्तु के विचारों को पक्का सिद्धांत माना जाता था। अरस्तु के विचारों को पक्का सिद्धांत माना जाता था। अरस्तु को तो जीव विज्ञान के पिता कहते हैं और जो है सो उनको जंतु विज्ञान के भी पिता माने जाते हैं, अरस्तु, एरिस्टोटल अंग्रेजी में कहते हैं। तो <clears throat> अरस्तु का बहुत मान सम्मान था, उनके बात विचार का एक अपना वर्चस्व था। तो अरस्तु के विचारों को पक्का सिद्धांत माना जाता था। अरस्तु ने कहा था, भारी चीज धरती पर तेजी से गिरती है, हल्की चीज धीरे धीरे गिरती है। गैलीलियो ने गणित के नियम निकाले, उन नियम से अरस्तु की बात ठीक नहीं उतरती थी। उन्होंने अपने विचार लोगों के सामने रखे, लोगों ने उनका मजाक उड़ाया। अरस्तु के खिलाफ बोलने का मतलब था बेवकूफ़ बनना। लेकिन गैलीलियो को चैन न आया, लेकिन गैलीलियो को चैन नहीं आया। तब तो कोई वो उपाय सोचेंगे। वह पीसा की मीनार पर चढ़ गए। वो कहाँ चढ़ गए? पीसा की मीनार पर। साथ में एक संदूक ले गए। साथ में क्या ले गए? संदूक ले गए। उसमें लोहे के दो गोले, एक सवा मन का था और दूसरे का वजन करीब सवा सेर था। बहुत अंतर था। एक का वजन था सवा मन, एक का वजन था सवा सेर। नीचे सैकड़ों लोग जमा थे। बड़े बड़े विद्वान भी उस तमाशे को देखने आए थे। सबकी नज़रें बंधी हुई थी। गैलीलियो ने धीरे से संदूक खोला, फिर एक साथ दोनों गोले संदूक में से नीचे फेंके। लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई। दोनों गोले एक साथ धरती पर आकर पड़े। भारी पहले नहीं आया, हल्का देरी से नहीं पहुंचा। सबने गोलों को धरती पर एक साथ गिरते देखा, लेकिन उन्हें अपनी आंखों पर भी यकीन न आया। वे अरस्तु के लिखे को गलत नहीं मान सकते थे। एक वैज्ञानिक दूसरे वैज्ञानिक की बात को सम्मान देते थे, वो उनको गलत नहीं मान सकते थे। आंखों देखी बात को गलत मान बैठे। गैलीलियो दो बड़ी खोज कर चुके थे, लेकिन लोग उनको सिरफिरा ही मानते थे। गैलीलियो ने दो खोज कर दिया था, लेकिन फिर भी लोग कहता था ये सिरफिरा है। कोई उनकी बात को सच नहीं मानता था। अरस्तु के खिलाफ बोलने से तो लोग बहुत नाराज़ थे। उनकी नौकरी छीन गई, लेकिन गैलीलियो घबराए नहीं। वह नए प्रयोग करने में जुट गए। इस बार गैलीलियो कोई सिद्धांत नहीं देना चाहते थे। वह चाहते थे कि लोगों के काम की चीज़ दी जाए, ऐसी चीज़ जिसे पाने के लिए बड़े बड़े लोग मचल उठे। उनकी बातें मानने को विवश हो गए। गैलीलियो ने बड़ी मेहनत करके एक दूरबीन बनाई। गैलीलियो ने मेहनत करके एक बड़ी दूरबीन बनाई। इसके लिए उन्होंने शीशे घिसकर तैयार किए। वह उसे लेकर वेनिस गए। अपनी दूरबीन उन्होंने बड़े अधिकारियों को दिखाई। गैलीलियो ने बताया कि इस दूरबीन से बहुत दूर की चीज़ें भी साफ दिखाई पड़ती हैं। दूर समुद्र में तैरते जहाज़ों को देखा जा सकता है। दूर सीमा पर घिरी दुश्मन की फौज पर नज़र रखी जा सकती है।
अब तो गैलीलियो की धूम मच गई। बड़े बड़े राजा उनकी दूरबीन पाने के लिए उत्सुक हो उठे। दूरबीन को लोगों ने बहुत पसंद किया। गैलीलियो ने अब सारा समय दूरबीन से काम करने में लगा दिया। दूरबीन क्या बनी? एक नए विज्ञान का द्वार खुल गया। अब तक लोग आकाश पर स्वर्ग और नरक की कल्पना करते थे। चाँद, तारे और ग्रहों की खोज की बात सोचना किसी के वश की बात न थी। गैलीलियो ने चाँद को अपना पहला निशाना बनाया। वो जो दूरबीन बनाए थे तो गैलीलियो ने सबसे पहला निशाना यानी देखने का काम चाँद को। उन्होंने बड़ी मज़ेदार चीज़ देखी, वहाँ भी मैदान है, यानी चाँद पर मैदान है। चाँद के धब्बों का रहस्य खुल गया। वे चाँद पर ऊँचे पहाड़ों के कारण दिखते हैं, यानी चाँद पर ऊँचे ऊँचे पहाड़ हैं, पर्वत हैं। उन पहाड़ों की ऊंचाई भी उन्होंने नाप ली धरती पर से ही। फिर उन्होंने सूरज पर अपनी दूरबीन तानी, उनको सूर्य पर भी धब्बे दिखाई दिए, लेकिन वे धब्बे हमेशा नहीं दिखते थे, दिखते दिखते दूरबीन से ओझल हो जाते थे। इससे वह इस नतीजे पर पहुँचे कि सूरज भी अपनी कीली पर घूमता है। सूरज भी अपनी कीली पर घूमता है, धरती भी घूमती है, लेकिन धरती सूरज के चारों ओर घूमती है, सूरज अपनी जगह ही घूमता है। गैलीलियो की इस खोज पर बड़ा तूफान उठा। गैलीलियो की इस खोज पर बड़ा तूफान उठा। ये <clears throat> तो अब चमत्कार होने वाला है। अब देखिए क्या हुआ कि लोग गैलीलियो की जान लेने पर उतारू हो गए। लोग गैलीलियो की जान लेने पर उतारू हो गए। गैलीलियो ने चाँद के अंधेरे भागों को भी देखा। इससे वह बड़े मज़ेदार नतीजे पर पहुँचे। उन्होंने कहा, सभी नक्षत्र सूर्य की रोशनी से चमकते हैं, चाँद सूरज की रोशनी से चमकता है, दूसरे ग्रह भी सूरज की रोशनी से चमकते हैं। चाँद की तरह हमारी धरती भी चमकती है। यदि धरती को किसी दूसरे नक्षत्र से देखा जाए तो वह चमकीली दिखेगी। चाँद की तरह ही धरती भी चमचमाती दिखेगी। आज गैलीलियो ने इस बात को परख लिया। आज गैलीलियो ने इस बात को परख लिया। वे इसे बिल्कुल सच मानते हैं, लेकिन उस समय गैलीलियो की बात किसी ने न मानी। गैलीलियो ने अपने आप को नक्षत्रों की दुनिया में खपा दिया। वह रात दिन दूरबीन में आँख गड़ाए रहते। इस परिश्रम ने उनका शरीर खोखला कर दिया, लेकिन वह लगे रहे। आकाश की छिपी बातों को खोजते रहे, उन्हें लोगों के सामने रखते रहे। आखिर उनका शरीर तो जवाब दे ही चुका था, आँखें भी जाती रही, वह अंधे हो गए। गैलीलियो साहब अंधे हो गए थे।
तब जाकर गैलीलियो ने दूरबीन छोड़ी। फिर वह अपनी खोजों को लिखने लगे। वह बोलते जाते थे, उनके शिष्य लिखते रहते थे। इस तरह दो किताबें तैयार हुई। पहली है दो नए सिद्धांतों की चर्चा। पहली किताब उनकी है दो नए सिद्धांतों की चर्चा, और दूसरी का नाम है दो नई दुनियाओं की खोज। पहली किताब वो लिखे थे दो नए सिद्धांतों की चर्चा, और दूसरी में भी देखिए दो शब्द से शुरू किए, दो नई दुनियाओं की खोज। तो इसका मतलब है दो उनका लक्की नंबर था। गैलीलियो जीवन की आखिरी सांस तक काम करते रहे। शरीर हड्डियाँ का ढांचा रह गया था, आँखें जा चुकी थी, फिर भी वह कोई न कोई प्रयोग करते रहते थे। उन्होंने अपने आखिरी दिनों तक में एक घड़ी भी बनाई। उसी के आधार पर आधुनिक घड़ियाँ बनी है। और आखिर काल की घड़ी आ पहुँची। उन्हें कुछ दिनों से लगातार बुखार रहता था। आठ जनवरी सोलह सौ बयालीस ईस्वी को लीला समाप्त हो गई। याद रखिएगा, गैलीलियो की बात है कि आठ जनवरी सोलह सौ बयालीस ईस्वी को लीला समाप्त हो गई। उस समय उनकी आयु अठहत्तर वर्ष की थी। उस समय गैलीलियो की आयु अठहत्तर वर्ष की थी। विज्ञान के बड़े देव को काल उठा ले गया। उनके बारे में न्यूटन ने कहा था, गैलीलियो एक बड़ा देव था। गैलीलियो एक बड़ा देव था, ऐसा देव जिसके कंधों पर चढ़कर मैंने यह दुनिया देखी। न्यूटन साहब बोले थे कि गैलीलियो एक बहुत बड़ा देव था, ऐसा देव जिसके कंधों पर चढ़कर मैंने यह दुनिया देखी। तो आप सोच सकते हैं कि गैलीलियो साहब एक कितने बड़े आविष्कारक हुए। धन्यवाद। मैं प्रवीण कुमार प्रणव, जो कि अपने बचपन से सभी वैज्ञानिकों की जीवनी को पढ़ा करता और अपने साथ रख कर के उनके लिखे हुए और उनके किए हुए विचारों को एक अपने तरीके से सोच करके और अपने से कुछ नया करने का प्रयास करता। धन्यवाद।